हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका English Advantage की ऑनलाइन क्लासेस में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the Hindu article analysis and vocabulary, और ये इस वीडियो सीरीज़ का पार्ट ट्वेंटी नाइन्थ है और ये वीडियो हिंदी में रहेगा, इसका इंग्लिश वर्जन भी आ, मैं अपलोड करूँगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं। देखिए, इस वीडियो सीरीज़ को देखने से रेगुलर बेसिस पर यदि आप देखते हैं तो इन इन एरियाज़ में आपको फ़ायदा होगा, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में, वोकेबलरी बिल्डिंग में और फिलर्स में, स्पॉटिंग एरर क्वेश्चंस में, पैराजम्बल्स को सॉल्व करने में, definitely pronunciation, interview and spoken English में और डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश में, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स डिस्कस किए जाते हैं जनरल अवेयरनेस के, और डेफिनेटली जो इंग्लिश का जो डर है, फियर ऑफ इंग्लिश है, उसको हटाने में भी आ, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, ये एक आर्टिकल है जो नाइन्थ जून 2017 को द हिंदू आर्टिकल में पब्लिश हुआ है और ये काफ़ी रेलिवेंट आर्टिकल है। इसमें जो किसान लोग जो आंदोलन कर रहे हैं, अपने प्रोड्यूस की ज़्यादा प्राइस मांग रहे हैं, उसके बारे में है ये, जो एमपी में हुआ है। MP government shunts out collector, SP admits five farmers were killed in police firing. Rahul other Congress leaders stopped from entering state. इसमें एक फ्रेजल वर्ब यूज हुआ है, शंट आउट। शंट आउट वैसे तो रेलवेज में और इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में यूज़ होता है, लेकिन यहाँ पर शंट आउट का मतलब है कि किसी को कम इन्फीरियर पोजीशन पर या दूसरी जगह पर उसको भेज देना, वहाँ से ट्रांसफ़र करके या वहाँ से डाइवर्ट करके किसी दूसरी लेस इंपॉर्टेंट पोजीशन पर उसको भेज देना, क्योंकि यहाँ पर वो कंफर्टेबल नहीं है। तो एमपी गवर्नमेंट ने कलेक्टर्स को और एसपीज़ को मंदसौर और नीमच के इनको शंट आउट कर दिया है, मतलब इनको डाइवर्ट कर दिया है, इनको दूसरी जगह पर भेज दिया है। ठीक है, तो ये इसका मतलब है। Farmers in Punjab and Rajasthan announced agitation plan. Agitation मतलब आंदोलन उन्होंने किया, एक मूवमेंट किया अपनी मांगों के अगेंस्ट, मांगों को सपोर्ट करने के लिए। On Thursday, even as the situation in Mandsaur and neighbouring district in western Madhya Pradesh was slowly improving amid heavy deployment of the state police and the anti-riot rapid action force. देखिए, इसमें एक वर्ड आया है amid, A M I D, A M I D, amid का मतलब है उसके बीच में, इन द कोर्स ऑफ या इन द मिडिल ऑफ। और नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट का मतलब है जो पड़ोस में जो डिस्ट्रिक्ट हैं वेस्टर्न मध्य प्रदेश में, ठीक है, वो जब जब उनकी सिचुएशन इंप्रूव हो रही थी और वहाँ पर हैवी डिप्लॉयमेंट था। हैवी डिप्लॉयमेंट का मतलब कि पुलिस को, पुलिस का किसी जगह पर तैनात होना, उसको हम बोलते हैं डिप्लॉय या डिप्लॉयमेंट।
तो उसी समय ये आंदोलन शुरू हो गया। Farmers in Punjab and Rajasthan, ये दो स्टेट्स में एजिटेशन चल रहा है। Farmers in Punjab and Rajasthan announced agitation plan on Thursday even as the situation in Mandsaur and neighbouring district in western Madhya Pradesh was slowly improving. जब सिचुएशन इंप्रूव हो रही थी मध्य प्रदेश में तो पंजाब और राजस्थान के किसानों ने भी एजिटेशन प्लान अपने अनाउंस कर दिए कि हम लोग भी एजिटेशन करेंगे। ठीक है, in Madhya Pradesh in and uh, other district in Madhya Pradesh had witnessed large scale rioting and violence by farmers. Farmers जो है वो वायलेंस कर रहे हैं और राइटिंग मतलब R I O T I N G मतलब दंगे कर रहे हैं। Agitating since June first demanding higher prices for their produce. Agitate कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं और डिमांड कर रहे हैं कि अपने उनको उनको उनकी जो पैदावार है, उनकी जो प्रोड्यूस है, उस पर उनको गवर्नमेंट के द्वारा ज़्यादा प्राइस दिया जाए। The Shivraj Singh Chauhan government shunted out the district collector of Mandsaur, Neemuch and Ratlam. यहाँ के कलेक्टर्स को, यहाँ के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स को उन्होंने शंट आउट कर दिया, मतलब दूसरी पोजीशन पर उन्होंने भेज दिया क्योंकि उनको लगा कि ये सिचुएशन को कंट्रोल नहीं कर पा रहे। And also the police superintendent of Mandsaur, Mandsaur के एसपी और कलेक्टर दोनों को हटा दिया, हटा दिया मतलब वहाँ से उनको डाइवर्ट करके दूसरी जगह पर भेज दिया। The epicentre of agitation, epicentre मतलब वहाँ जो सेंटर का जो मेन पॉइंट है, जो हब है, उसको हम बोलते हैं epicentre. The epicentre of the agitation that turned violent. In its report to the Home Ministry, the state government admitted that the five farmers who were killed on June 6 during the protest indeed died in police firing. मतलब होम मिनिस्ट्री को एमपी गवर्नमेंट ने जो रिपोर्ट भेजी उसमें उन्होंने ये स्वीकार किया है कि छः लोगों की, छः किसानों की मृत्यु हो गई थी पुलिस फायरिंग में। On Thursday, Congress Vice President Rahul Gandhi and others were detained for several hours by the police when they tried to enter Mandsaur district. ठीक है, राहुल गांधी और कांग्रेस के जितने भी लीडर हैं ये वहाँ पर गए थे मंदसौर में, लेकिन उनको घुसने नहीं दिया गया और उनको डिटेन करके रखा गया, मतलब उनको हिरासत में ले लिया गया, रोक लिया गया उनको। Where the five protesters were killed, ठीक है, वर किल्ड जो एक्सप्रेशन है, where the five protesters were killed, ये एक पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है। Mister Gandhi and other senior leaders Digvijay Singh, Kamal Nath, Sachin Pilot and Janata Dal leader Sharad Yadav had come to meet the families of those killed. ये कांग्रेस के जो जितने भी दिग्गज लीडर हैं, ये जो लोग मर गए हैं उनके उनके परिजनों को देखने के लिए ये लोग आए थे। Curfew imposed, curfew imposed, the administration imposed curfew in Mandsaur, मतलब वहाँ का जो प्रशासन है उसने कर्फ्यू वहाँ पर मंदसौर में इम्पोज कर दिया। इम्पोज का मतलब होता है वहाँ पर उसको फोर्स कर दिया या लगा दिया है।
तो इम्पोज जो वर्ड है ये एक टैक्सेशन के साथ भी यूज़ होता है। टैक्स को हम इम्पोज करते हैं किसी के ऊपर, गवर्नमेंट टैक्स को इम्पोज करती है। कर्फ्यू के साथ ये वर्ड यूज़ होता है, बैन के साथ ये वर्ड यूज़ होता है। तो ये बहुत अच्छा वर्ड है। और इसके बाद मैं पढ़ता हूँ, before the arrival of the opposition leader, उनके आगमन से पहले, before the arrival of the opposition leader while mobile based internet service remain suspended. और मोबाइल बेस्ड जो इंटरनेट सर्विस है उनको भी सस्पेंड कर दिया गया है, वो सस्पेंड रही in five district since Tuesday. Tuesday से लेके पाँच दिन तक इंटरनेट सर्विस, मोबाइल बेस्ड जो सर्विसेज हैं वो सारी सस्पेंड रही। Home Minister Bhupendra Singh also said in Bhopal that the five farmers fell to police bullets. मतलब पांच किसानों की मृत्यु हो गई, पुलिस की गोलियां उनको लग गई। However, he blamed uh, the district collector and police chief uh, for failing to control the situation. लेकिन होम मिनिस्ट्री ने माना, स्टेट होम मिनिस्ट्री ने माना कि जो कलेक्टर है और एसपी है वो वहाँ सिचुएशन को कंट्रोल नहीं कर पाए। In Naya Gaon, 70 kilometre from Mandsaur, there was high drama as the police tried to stop what had turned into a political rally of sorts. ठीक है, नया गांव में जो कि मंदसौर से 70 किलोमीटर दूर है, वहाँ पर एक हाई ड्रामा एक शुरू हो गया। और when police try to stop what had turned into a political rally of sorts with Mister Gandhi accompanied by other leaders. इन्होंने एक पॉलिटिकल रैली का रूप ले लिया। जब ये लोग वहाँ पर आए तो किसानों ने जो प्रोटेस्ट कर रहे थे, और जब गांधी और ये सारे लोग आए तो इसने एक पॉलिटिकल रैली का रूप ले लिया। यहाँ पर लिखा हुआ है पॉलिटिकल रैली ऑफ शॉर्ट्स, तो इसका मतलब है कि उसी तरह की कोई चीज़ या उससे इन्फीरियर कोई चीज़। ठीक है, ऑफ शॉर्ट्स का मतलब होता है कि उससे मिलती जुलती या उससे इन्फीरियर कोई चीज़। Accompanied by the leaders seeking to enter the state from the Rajasthan border. ये लोग राजस्थान बॉर्डर से घुसने की कोशिश कर रहे थे और इन्होंने एक पॉलिटिकल रैली का एक इसको एक आंदोलन को रूप दे दिया। Mister Gandhi slammed the NDA government at the centre. ये भी काफ़ी अच्छा वर्ड है। स्लैम का मतलब होता है क्रिटिसाइज करना, ठीक है, और इसका जो एंटोनिम होगा वो होगा प्रेज, तारीफ करना। The NDA government at the centre and the BJP government in the state for their anti farmer policies. इन सब चीज़ों के लिए, एंटी फार्मर पॉलिसीज़ के लिए सेंटर की और स्टेट गवर्नमेंट की उन्होंने आलोचना की मिस्टर राहुल गांधी ने। तो ये काफ़ी अच्छा आर्टिकल है और इसमें ये वोकेबलरी यूज़ हुई है। शंट आउट का मतलब है डायरेक्ट और डाइवर्ट।
ठीक है, डायरेक्ट और divert to less important place और पोजीशन, शंट आउट ये एक अच्छा वर्ड है। अब यहाँ पर देखिए, amateurs were gradually being shunted to filing jobs. Amateur जो थे उनको शंट किया जा रहा था, फाइलिंग जॉब उनको दिया जा रहा था। और ये डेफिनेशन दी है यहाँ पर, if a person और thing is shunted somewhere they are moved और sent there usually because someone finds them inconvenient. तो ये काफ़ी अच्छा वर्ड है। एजिटेशन का मतलब होता है कैंपेन या डेमोन्स्ट्रेशन या आंदोलन। इम्पोज्ड का मतलब होता है फोर्स्ड करना किसी के ऊपर। ऑब्लिगेटरी भी इसका मतलब है। एमिड मतलब उसके बीच में। ऑफ सॉर्ट्स मतलब उसी तरह की कोई चीज़। डिप्लॉय का मतलब तैनात करना। ऑन गार्ड का मतलब है किसी पुलिस फोर्स का ड्यूटी पर होना, डिफेंड करने के लिए या प्रोटेक्ट करने के लिए, किसी सिचुएशन को प्रोटेक्ट या डिफेंड करने के लिए जब पुलिस फोर्स ड्यूटी पर होती है तो उसको हम बोलते हैं ऑन गार्ड। एपी सेंटर का मतलब है मुख्य केंद्र या हब। रिमेन्ड का मतलब उसी सिचुएशन में रहना। स्लैम का मतलब है बुराई करना, क्रिटिसाइज करना। और डिटेन्ड का मतलब है हिरासत में लेना। तो ये सारे वर्ड है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड हैं। और यहाँ पर मैं आपको कुछ स्पॉटिंग एरर क्वेश्चंस बताऊंगा जो कि आपके नेक्स्ट sbi clerk एग्जाम के लिए, ibps bank PO के लिए और SSC के लिए आ, बहुत ही यूजफुल रहेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए, Madhya Pradesh had witness large scale rioting and violence by farmers. तो यहाँ तक ये सेंटेंस सही है। एजिटेटिंग सिंस जून फर्स्ट डिमांडेड। अब देखिए इसमें दो वर्ब आई हैं, आ, जो किसान थे वो एजिटेट कर रहे थे और डिमांड कर रहे थे, ठीक है। दोनों किसानों के लिए ये दोनों वर्ड यूज हुए हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म में, एजिटेटिंग और डिमांडिंग। ऐसे नहीं बोल सकते कि एजिटेटिंग एंड डिमांडेड, ठीक है। वो एजिटेट कर रहे थे और डिमांड कर रहे थे, दोनों ही कंटिन्यूस टेंस में इसका आपको यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये डिमांडेड की जगह आप बोलेंगे इसमें डिमांडिंग, और सी इसमें आपकी गलती होगी, मतलब सी इस क्वेश्चन में आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, the Shivraj Singh Chouhan government shunted out the district collector of Mandsaur, Neemuch and Ratlam and also police superintendent of Madhya Pradesh. बहुत अच्छा ये क्वेश्चन है और इसी तरीके के क्वेश्चन आपके बैंकिंग एग्जाम में और SSC एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे। देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर गलती क्या है, देखिए डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से पहले दा लगा है क्योंकि एक पर्टिकुलर ये डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है, तो उसी लिए यहाँ पर आपको पुलिस सुपरिटेंडेंट से पहले, पुलिस सुपरिटेंडेंट ये कहाँ का है, ये है मंदसौर का, ये पर्टिकुलर है, तो इसलिए यहाँ पर आपको इसमें दा लगाना होगा और डी इसमें आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। On Thursday Congress vice president Rahul Gandhi and others detained देखिए, for several hours by the police when they tried to enter Mandsaur district where the five protesters were killed. तो इसमें क्या होगा, देखिए राहुल गांधी को डिटेन किया गया किसी व्यक्ति के द्वारा, उनको डिटेन किया गया, आ, तो Rahul Gandhi and others were detained, ये पैसिव वॉइस में आपको बोलना होगा। तो यहाँ पर आपको डिटेन्ड से पहले वर यहाँ, यहाँ पर लगाना होगा, वर डिटेन्ड, ठीक है। तो सी इसमें आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। The administration imposed curfew in Mandsaur and Neemuch district before the arrive of the opposition leaders. तो इसमें क्या होगा, इसमें यहाँ बिफोर के आगे हमें बोलना है कि उनके आगमन से पहले। तो आगमन एक नाउन फॉर्म है, एक प्रोसेस का नाम है, तो यहाँ पर आपको नाउन फॉर्म यूज करना पड़ेगा, बिफोर द अराइवल, ठीक है। तो बी इसमें आपकी आंसर इसमें आपका होगा। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। There was high drama as the police tried to stop what had turn in a political rally of sorts. तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, जब कोई चीज़ टर्न होती है और एक सिचुएशन से दूसरी सिचुएशन में चेंज हो जाती है या चेंज होती है या ट्रांसलेट होती है, तो टर्न, चेंज और ट्रांसलेट इन सभी के साथ हम इनटू लगाते हैं, क्योंकि उसमें मूवमेंट होता है, वो एक सिचुएशन से दूसरी सिचुएशन में कोई चीज़ चेंज हो जाती है। तो यहाँ पर टर्न इन की जगह हम लगाएंगे टर्न इनटू, और बी इसमें आपका आंसर होगा। तो काफ़ी अच्छे ये स्पॉटिंग एरर क्वेश्चंस हैं और काफ़ी कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस हैं, और इसी तरीके के क्वेश्चंस बैंकिंग और सभी एग्जाम्स में आते रहते हैं। और ऑनलाइन मॉक टेस्ट सीरीज लेने का ये बेस्ट टाइम है बैंकिंग एग्जाम के लिए, SSC एग्जाम के लिए। आप चाहें तो इसको यहाँ से ले सकते हैं, test dot English advantage dot in, यहाँ पर जाकर रजिस्ट्रेशन करा लें आप अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के, और यहाँ से ऑनलाइन पेमेंट, अ, का ऑप्शन यूज़ करके इसको आप ले सकते हैं। इसमें सारे सब्जेक्ट के टेस्ट हैं, सारे चैप्टर के टेस्ट हैं, फुल लेंथ टेस्ट हैं इसमें, और बाइलिंगुअल इसमें टेस्ट हैं। और इस ग्रुप को आप ज़रूर ज्वाइन कर लें, English Advantage ग्रुप, ये फेसबुक पर है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से इसको आप ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि यहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट्स, अ, मैं शेयर करता हूँ। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? यदि अच्छा लगा तो ज़रूर इसको लाइक करें, शेयर करें अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ, और कमेंट करके मुझे बताएं। और यहाँ पर ये लोगो दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो मेन चैनल पर आप पहुँच जाएंगे और वहाँ से इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। और सब्सक्राइब करते समय बेल का आइकॉन आप ज़रूर दबाएं ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस टाइम पर मिलते रहें। और इस चैनल के सारे वीडियो आप देखें, SSC के लिए, बैंकिंग के लिए, दूसरे सभी एग्ज़ाम्स के लिए आपको डेफिनेटली, अ, बहुत कॉन्फिडेंस आएगा और आपको किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सफलता मिलेगी। So thank you very much for watching this video and I wish you all the best for your bright future. Thank you.